Hello guys, welcome to in this channel. इस वीडियो में हम राज्य के राज्यपाल से संबंधित प्रमुख 25 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। जितने भी आपके कंपटीशन एग्जाम होते हैं उसमें राज्यपाल से संबंधित मोस्टली ये सभी प्रश्न ही पूछे जाते हैं। सो गाइस, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सो लेट गेट स्टार्टेड। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित है? क्या बोला गया है? संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित होती है? इसका आंसर हो जाएगा option C, article number 154। Okay guys, article number 154 में क्या कहा गया है? राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित होती है। और प्रमुख आर्टिकल नंबर के बारे में देख लेते हैं। आर्टिकल नंबर 151 में इसमें कहा गया है, इसमें संपरीक्षा प्रतिवेदन है, इसमें क्या है, महालेखा परीक्षा के बारे में किया गया, दिया गया है। और 153 आर्टिकल नंबर में क्या है, इसमें राज्यों के लिए राज्यपाल होगा, प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, यह तथ्य दिया गया है। और आर्टिकल नंबर 155 में इसमें क्या बोला गया है, इसमें राज्यपाल की नियुक्ति संबंधित तथ्यों का वर्णन किया गया है। तो इन सभी आर्टिकल नंबर को आप देख लेंगे। नेक्स्ट नंबर में आते हैं, निम्नलिखित में किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? क्या बोला गया है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल नहीं करता। अन्य बचे मंत्रिपरिषद के सदस्य, महाधिवक्ता, मुख्यमंत्री, इन सभी की नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति के परामर्श हेतु यह राष्ट्रपति को परामर्श देता है, यह याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसे देता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसे देता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रपति को ही सिर्फ यह अपना त्याग पत्र देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, निम्न में से किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, governor को। ओके गाइस, जो राज्य के राज्यपाल होते हैं उसका हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं दिया गया है। ओके गाइस, देखिए राष्ट्रपति की तरह राज्यपाल को महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा नहीं हटाया जा सकता है, यह प्रक्रिया संविधान में है ही नहीं, यह केंद्र सरकार पर निहित है। ओके गाइस, यह याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, में आते हैं निम्नलिखित में से किसको महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? वही क्वेश्चन है, किसे महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, किसी राज्य के राज्यपाल को महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है। ओके गाइस, अनुच्छेद 74 के अनुसार राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिमंडल के सहायता और सलाह के अनुसार कार्य करने के बाध्य होता है। राज्यपाल की नियुक्ति और उससे पद से हटाने का कार्य केंद्र सरकार ही करती है। राष्ट्रपति के प्रसाद, प्रसाद पर्यंत शब्द का अर्थ केंद्र सरकार की प्रसन्नता से होती है। ओके, इस संविधान में क्या दिया गया है राज्यपाल के लिए? यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल राज्य की में किसका प्रतिनिधित्व होता है? क्या बोला गया है? राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधित्व करता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, राष्ट्रपति। कौन करता है उपराज्यपाल की नियुक्ति? राष्ट्रपति ही करता है। राज्यपाल की नियुक्ति राज्यों में होती है तथा केंद्र प्रशासित प्रदेशों में उप राज्यपाल की नियुक्ति होती है, यह याद रखेंगे, जिसे राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। वर्तमान में तीन केंद्र शासित प्रदेशों जैसे कि दिल्ली, पांडुचेरी तथा अंडमान निकोबार में उपराज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन में राज्यपाल का वेतन और भत्ता किस कोष से आता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्यपाल का जो वेतन होता है और भत्ता होता है किस कोष से उसे दिया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्य की संचित निधि से राज्यपाल का वेतन और भत्ता दिया जाता है। और भारत की संचित निधि से राष्ट्रपति के वेतन और भत्ते का वर्णन है, यह भी याद रखेंगे। राज्य राज्य की संचित निधि और भारत की संचित निधि, इन दोनों में अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, किसी तरह भारत भारतीय राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसी प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। क्या बोला गया है? कौन सा कथन सत्य नहीं है किसी भारतीय राज्य के राज्यपाल से संबंधित? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सी। यदि संबंधित राज्य की विधायिका उसे पद से हटाए जाने के लिए प्रस्ताव पारित करता है तो वह पद मुक्त किया जा सकता है। जैसे कि हमने पहले प्रश्न में पढ़ा, राज्यपाल को किसी महाभियोग के द्वारा नहीं हटाया जा सकता। इसका मतलब है यह क्या है, यह यह लाइन गलत है। अन्य बच्चे देख लेते हैं, वह पाँच वर्ष तक पद पर रह सकता है, वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे भी याद रखेंगे। कोई भी राज्यपाल एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल बन सकता है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? यह इंपॉर्टेंट है। राज्यपाल को पद की गोपनीयता का शपथ कौन दिलवाता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल को पद की गोपनीयता का शपथ दिलवाता है। राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अथवा वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख अपने पद की शपथ लेता है, शपथ लेता है। और इसकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करता है। ये दोनों में फर्क है, नियुक्ति और शपथ। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल को निम्नलिखित में से किस प्रकार की शक्ति प्राप्त नहीं है बोला गया है। किस प्रकार की शक्ति प्राप्त नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, न्यायिक शक्ति प्राप्त नहीं है। अन्य शक्ति बचे देख लेते हैं, इन्हें विधायी शक्ति प्राप्त है, कार्यपालिका शक्ति प्राप्त है, सैन्य एवं राजनयिक शक्ति प्राप्त है, बाकी न्यायिक शक्ति इन्हें प्राप्त नहीं है। ओके गाइस, इन्हें सिर्फ न्यायिक अधिकार में व्यक्ति को दंड के क्षमा, उसका प्रतिलंबन, विराम या परिहार करने की सिर्फ इनको अधिकार है, बाकी उनको न्याय दिलाने की शक्ति इन्हें प्राप्त नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति नहीं करता? निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राज्यपाल को करने का अधिकार नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राज्य के उच्च न्यायालय के सदस्यों की नियुक्ति करने का अधिकार इन्हें नहीं है। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, यह सिर्फ राष्ट्रपति को इनकी नियुक्ति के अनुसार परामर्श देते हैं। अन्य बचे मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद, राज्य का महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग, इन सभी सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? सबसे पहले देख लेते हैं आंग्ल भारतीय समुदाय क्या होता है। यह वो ब्रिटिश नागरिक हैं जो स्वतंत्रता के बाद ब्रिटेन वापस नहीं गए और भारत में बस गए, उन समुदाय को बोलते हैं आंग्ल भारतीय समुदाय। ओके गाइस, अब इसमें क्या बोला है, कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक व्यक्ति को। ओके गाइस, यदि विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय को पर्याप्त प्रतिनिधि नहीं प्राप्त है तो राज्यपाल उस समुदाय के एक व्यक्ति को विधानसभा का सदस्य मनोनीत कर सकता है। यह अनुच्छेद thirty three hundred thirty three में है। ओके गाइस, और राष्ट्रपति कितने आंग्ल समुदाय को व्यक्ति को मनोनीत करता है? वो दो को करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल अपने राज्य के विधान परिषद, यदि विधानमंडल दो सदनी है, में निम्न में किन क्षेत्रों से संबंधित व्यक्तियों को मनोनीत कर सकते हैं? क्या बोला गया है सीधे से प्रश्न, राज्यपाल अपने राज्य के विधान परिषद में किन संबंधित क्षेत्रों में व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी को। कौन कौन से इसमें शामिल है? कला और साहित्य, विज्ञान, सामाजिक सेवा व सहकारिता आंदोलन, यह सभी संबंधित विषय शामिल है जिससे संबंधित राज्यपाल विधान परिषद में मनोनीत कर सकते हैं व्यक्तियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, किस राज्य के राज्यपाल को जिला परिषदों के दिए जाने वाले खानों के लाइसेंस से प्राप्त राजस्व की रकम को निर्धारित करने का अधिकार है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है, किस राज्य के, मतलब सभी राज्य के राज्यपाल को यह अधिकार प्राप्त नहीं है। इसमें बोला गया है किस राज्य के राज्यपाल को जिला परिषदों के दिए जाने वाले खानों के लाइसेंस से जो प्राप्त राजस्व होता है उसकी रकम को निर्धारित करने का अधिकार है। इसका आंसर हो जाएगा option B, Assam. Okay guys, Assam राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, वर्ष 1970 में राष्ट्रपति ने किसकी अध्यक्षता में राज्यपाल का राज्य का मंत्रिमंडल के साथ संबंधित संबंध निश्चित करने के लिए एक समिति का गठन किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है, वर्ष 1970 में राष्ट्रपति ने किसकी अध्यक्षता में राज्यपाल का राज्य मंत्रिमंडल के साथ संबंध निश्चित करने के लिए एक समिति का गठन किया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, भगवान सहाय के अध्यक्षता में। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह किसका कथन है? यह बहुत बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह किसका कथन है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सरोजिनी नायडू की। ओके गाइस, यह सरोजिनी नायडू का कथन है, क्योंकि यह कथन इस प्रकार है क्योंकि पूरे राज्य का अधिकार मुख्यमंत्री के पास होता है, एक या दो विषयों को छोड़कर राज्यपाल को अधिकार प्राप्त है। यदि राज्य में राष्ट्रपति शासन हुआ तभी राष्ट्रपति को पूर्ण अधिकार प्राप्त होता है। ओके गाइस, इसलिए इसे राज्यपाल को सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल विधान परिषद के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या बोला गया है? राज्यपाल विधान परिषद के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? विधान परिषद बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वन सिक्स भाग को। ओके गाइस, वन सिक्स भाग को क्या कर सकता है? राज्यपाल विधान परिषद में सदस्य को मनोनीत कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल के अभिभाषण का अर्थ है। क्या बोला गया है? राज्यपाल के अभिभाषण का क्या अर्थ है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विधानमंडल के दोनों संयुक्त दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में दिया गया भाषण। ओके गाइस, विधानमंडल के दोनों सदनों में संयुक्त बैठक दिया गया भाषण राज्यपाल के अभिभाषण का अर्थ है। राज्यपाल विधानसभा के अधिवेशन अथवा दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपालों के लिए एक मार्ग निर्देशांक सिद्धांत निर्धारित करने की अनुशंसा किस समिति आयोग ने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? राज्यपालों के लिए मार्ग निर्देशांक सिद्धांत निर्धारित करने की अनुशंसा किस समिति ने की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रशासनिक सुधार आयोग समिति। ओके गाइस, प्रशासनिक सुधार आयोग समिति राज्यपालों के लिए मार्ग निर्देशांक सिद्धांत निर्धारित करने की समिति है। 5 जनवरी 1966 को मोरारजी देसाई की अध्यक्षता में प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन हुआ था, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, विधानमंडल द्वारा पारित किस विधेयक के संदर्भ में राज्यपाल क्या निर्णय ले सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या बोला गया है? विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक के संदर्भ में राज्यपाल क्या निर्णय ले सकता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। देखिए राज्यपाल क्या क्या निर्णय ले सकता है? स्वीकार कर सकता है अथवा अस्वीकार कर सकता है। पुनः विचार के लिए विधानमंडल को वापस भेज सकता है, राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रख सकता है। यह सभी अधिकार राज्यपाल को होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में, जम्मू कश्मीर का सदरे रियासत पदनाम कब बदलकर राज्यपाल कर दिया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या बोला गया है? जम्मू कश्मीर में जो सदरे रियासत नाम था उस नाम को बदलकर राज्यपाल कब किया गया? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1965 में। ओके गाइस, 1965 में जम्मू कश्मीर के सदरे रियासत पद नाम को बदलकर राज्यपाल कर दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों पर कौन सी कार्यवाही आवश्यक होती है? क्या बोला गया है? राज्यपाल जो अध्यादेश जारी करती है उसमें से कौन सी कार्यवाही आवश्यक होती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राज्य विधानमंडल की स्वीकृति आवश्यक होती है राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, राज्यपाल का पद गाड़ी के पांचवें पहिए के समान बनकर रह गया था, यह किस युग में कहा गया था? क्या बोला गया है? राज्यपाल का पद गाड़ी के पांचवें पहिए के समान बनकर रह गया था, कौन सी युग में यह बोली गई थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नेहरू के युग में। ओके गाइस, सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.